Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम संचार से जुड़े हुए जो है सवाल करने वाले हैं। इसे हम लोग सम्प्रेषण भी कहते हैं और इंग्लिश में हम इसे कहते हैं communication. तो जो टॉपिक है communication का वो मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया था। तो ये जो video है ये एक प्रकार की रिवीजन video है जिसमें मैं MCQ टाइप के क्वेश्चन जो है कराने वाला हूँ। तो video पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को subscribe नहीं किया हो तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसी वीडियोस आपको मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन जो आज का है वो ये है कि इनमें से कौन सी संचार प्रक्रिया परिष्करण जैसी होगी? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, सभी सही, ठीक है ना, सभी सही, यानी कि संस्कृति, अनुभव और भावना, ये सभी जो है संचार प्रक्रिया परिष्करण जैसी होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भावबोध सॉरी भावबोधक सम्प्रेषण किसके द्वारा प्रेरित होता है? तो चार ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, कूटलेखन, जिसे हम लोग इनकोडर भी कहते हैं। ठीक है, कूटलेखन के व्यक्तित्व की विशेषता जो है ये भावबोधक सम्प्रेषण के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सकारात्मक कक्षा सम्प्रेषण का परिणाम निम्नांकित में से क्या होता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अनुनय। ठीक है, अनुनय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा सम्प्रेषण किसका आधार है? किसका आधार है? तो ये है सामाजिक पहचान का। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर है, सामाजिक पहचान का आधार है कक्षा सम्प्रेषण। देखिए, जब मैंने video बनाई थी सम्प्रेषण के ऊपर तो सारे जो है टॉपिक मैंने बारीकी से समझाए थे कि पूर्वाग्रह क्या होता है, कक्षा सम्प्रेषण क्या होता है, कक्षा सम्प्रेषण को प्रभावित करने वाले कारण कौन से होते हैं। ठीक है, तो ये सभी के सभी पॉइंट्स मैंने आपको बताए थे। अगर वो वीडियोस आपने नहीं देखी है तो पहले उसे देखें, फिर उसके बाद इन क्वेश्चंस को आप सॉल्व करेंगे तो आप इजीली इसके आंसर्स दे पाएंगे। ठीक है, और वो video जो है वो हमारी एक अलग से प्लेलिस्ट है, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है और प्लेलिस्ट पे आज आप जा सकते हैं, वहाँ पर हर टॉपिक पर जो है आपको video मिल जाएगी। Video देखने के बाद आपको ये क्वेश्चंस काफ़ी ईजी लगेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभावी सम्प्रेषण में पहले से क्या माना जाता है? पहले से क्या माना जाता है? तो बोध जो होता है इसका सही आंसर होगा बोध, ठीक है ना, बोध माना जाता है। तो याद रखें ये इसका सही आंसर होगा। देखिए जितने भी क्वेश्चन करवा रहा हूँ सारे पूछे गए हैं। यूजीसी नेट जनवरी 2017 का क्वेश्चन है, ये भी देखिए जनवरी 2017 में, ठीक है। रिपीटेड क्वेश्चन जो है वही सारे के सारे मैं आपको करवा रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब मौखिक तथा अमौखिक संदेश परस्पर विरोधी हैं तो यह कहा जाता है कि अधिकांश लोग विश्वास करते हैं। किसमें विश्वास करते हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अमौखिक संदेशों पर। ठीक है, अमौखिक संदेशों में जो है वो लोग विश्वास करते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रख लेना है। ये क्वेश्चन घुमा के भी आपसे पूछ सकता है। ठीक है, तो आपको याद रखना है इसमें अमौखिक संदेश जो होता है उस पर लोग ज़्यादा विश्वास करते हैं, यानी लिखित संदेशों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सूचना समृद्ध कक्षा व्याख्यान की सामान्य विशेषता इसके किस प्रकृति के होने में होती है? क्वेश्चन मैं एक बार फिर से पढ़ देता हूं कि किसी सूचना समृद्ध कक्षा व्याख्यान की सामान्य विशेषता इसके किस प्रकृति के होने में होती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तथ्यात्मक। ठीक है, तथ्यात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कल्पना कीजिए कि आप एक ऐसी शिक्षा संस्था में हैं जहां लोग समान परिस्थिति के हैं। ऐसी स्थिति में सम्प्रेषण की कौन सी पद्धति सबसे अधिक उपयुक्त है और प्राय इस प्रसंग में काम में लाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप गेस किया करें कि इसका आंसर क्या हो सकता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, क्षैतिज सम्प्रेषण। ठीक है, क्षैतिज सम्प्रेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में विद्यार्थियों को संबोधित करते समय अध्यापक द्वारा ध्यान में रखे जाने वाले महत्वपूर्ण तत्व को चिन्हित कीजिए। महत्वपूर्ण तत्व को चिन्हित कीजिए। तो इसका सही आंसर है option number option number B, वाक स्वर आघात परिवर्तन। ठीक है, वाक स्वर आघात परिवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभावी सम्प्रेषण में अवरोधक क्या है? अवरोधक क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, नीति प्रवचन, निर्णय परक होना और सांत्वना प्रदायी टिप्पणियां।
ठीक है, ये जो है अवरोधक माने जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम्प्रेषण प्रतिभागियों का चयन किस आधार सॉरी किस कारक द्वारा प्रभावित होता है? ठीक है, सम्प्रेषण प्रतिभागियों का चयन किस कारक द्वारा प्रभावित होता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, संधि सॉरी सन्निधाय, उपयोगिता, अकेलापन। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अध्यापक के रूप में कक्षा में आपकी प्रभावी उपस्थिति सुनिश्चित करने के लिए सर्वोत्तम विकल्प का चयन कीजिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सुस्थापित भंगिमी सॉरी भंगिमा का अंगीकरण। सुस्थापित भंगिमा का अंगीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक संप्रेषक को किस प्रकार का अनुभव होता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रत्याशित उत्तेजना का। प्रत्याशित उत्तेजना का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विचारों के गतिशील पैटर्न की शुरुआत के लिए कक्षा सम्प्रेषण का केंद्रीय बिंदु के रूप में प्रयोग क्या कहलाता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है मस्तिष्क चित्रण, ऑप्शन नंबर डी, मस्तिष्क चित्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाणी के बजाय आवाज के पहलुओं को जाना जाता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पराभाषा के रूप में। पराभाषा के रूप में। प्रत्येक प्रकार का सम्प्रेषण प्रभावित होता है, किससे प्रभावित होता है? तो ये प्रभावित होता है संदर्भ से। ठीक है, संदर्भ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा सम्प्रेषण के संदर्भ में मनोवृत्तियों, कार्यों एवं प्रकटन को किस रूप में समझा जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आशाब्दिक। आशाब्दिक। ओके, लास्ट क्वेश्चन है, शिक्षक छात्र सम्प्रेषण प्राय होता है, किस प्रकार का होता है शिक्षक एवं छात्र सम्प्रेषण? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उपयोगितावादी होता है। ठीक है, उपयोगितावादी होता है शिक्षक और छात्र के बीच सम्प्रेषण। तो ये तो था हमारा video जिसमें हमने लगभग 20 क्वेश्चन जो हैं वो सम्प्रेषण के करे हैं। और video पसंद आया हो तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। और डिस्क्रिप्शन में पहले जो हमने वीडियोस अपलोड की थी जिसमें मैंने टॉपिक्स को समझाया है, वो वीडियोस आप ज़रूर देखें। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्लिक करें और प्लेलिस्ट में जाएं। प्लेलिस्ट में जाकर आप सभी वीडियोस को पा सकते हैं। और video के ऊपर जो लिंक आ रही है आप उस पर भी क्लिक करके हमारी वीडियोस को देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching this video.